नमस्कार साथियों, Gajendra education point YouTube channel पर दोस्तों मैं गजेंद्र कटारिया आप सभी का दोस्तों स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप सभी इंतज़ार कर रहे होंगे और आप सोच रहे होंगे कि मैं कई दिन से कहां चला गया था और आपके जो सवालों का रिप्लाई जो है दोस्तों मैं कई दिन से नहीं दे पाया, उसके लिए आप सभी से दोस्तों क्षमा चाहूँगा, क्योंकि मैं एक ज़रूरी काम में व्यस्त था, ठीक है, जिसकी वजह से आपको कोई भी जो अपडेट है, चाहे वो धरने से लगाकर और जो कोई भी जो जानकारी है दोस्तों वो आप सभी तक नहीं पहुंच पा रही थी, ठीक है। तो दोस्तों एक आज एक दोस्त ने, किसी बच्चे ने मतलब मेरे पास एक वीडियो सेंड किया था, ठीक है, वो किसी यूट्यूबर का था, ठीक है, जिसमें वो बंदा क्या बोल रहा था, मतलब वो बंदा बोल रहा था कि आपका जो 2016 वाला एग्ज़ाम है वो 29 अक्टूबर को और जो आपका 2018 वाला एग्ज़ाम है वो 12 नवंबर को, मतलब वो उस वीडियो में इस तरह की डेट बता रहा था, ठीक है। अब मुझे नहीं पता दोस्तों वो चैनल की ऑथेंटिकेशन क्या है या उसको कहाँ से पता चला है, ठीक है। तो अभी तो बच्चे जब से वो वीडियो आई है तब से मुझे कई सारे फ़ोन कर रहे हैं, रिक्वेस्ट व्हाट्सअप कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि सर क्या ये डेट सही है, ठीक है। तो जैसा कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वो जो डेट है अभी ऐसी कोई भी डेट UPSSSC में फाइनलाइज नहीं हुई है। सबसे पहली बात, जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता था, आप सभी ने इतनी मेहनत करी उस दिन और आप जो भी बच्चे वहाँ पर गए थे उन सबको मैं दोस्तों दिल से सलाम करता हूँ। बहुत से बच्चे तो ये भी कह रहे हैं, कहते हैं कि सर आप क्यों नहीं आए धरने में, आप बस केवल वीडियो ही बनाते हो, है ना। तो बहुत सारे रीज़न हैं दोस्तों मेरे ना आने के वहाँ पर, और आप जो भी मेरे बारे में समझे वो आपकी इच्छा है, ठीक है। तो हाँ, तो अभी जो UPSSSC में है दोस्तों, जैसे कि एक, एक तो है आप भी प्रयास करते रहें, दूसरी ओर जो UPSSSC अपना काम करेगा वो अपनी जगह है, लेकिन आपको अभी भी अपना जो प्रयास है एग्ज़ाम कराने का दोस्तों वो लगातार करते रहना चाहिए, ठीक है। तो जो UPSSSC का जो सबसे पहला मेन चीज़ है वो तो आप सभी को पता भी दिया, और उस दिन आपको धरने में भी ये बात बताई गई थी कि UPSSSC का सबसे पहला जो काम है वो आपके फॉर्म रीओपन होंगे, फॉर्म आपके रीओपन होंगे, और जो बच्चों ने पहले से ही अप्लाई कर रखा है, जो बच्चों ने पहले से ही अप्लाई कर रखा था, केवल वही बच्चों के लिए फॉर्म रीओपन होंगे। जो आरक्षण वाला मुद्दा था, यानी कि ईडब्ल्यूएस वाला जो सिस्टम था, ईडब्ल्यूएस वाला मैटर दोस्तों सॉल्व तो बहुत समय पहले हो गया था, लेकिन आप सभी को जो टिक करने का ऑप्शन था, यानी कि आपके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है या नहीं है, तो उसका जो ऑप्शन है दोस्तों आपको 15 तारीख के आसपास देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले आपका पैट का रिजल्ट दोस्तों घोषित होगा, ठीक है। उससे पहले आपका पैट का रिजल्ट घोषित होगा और पैट के रिजल्ट के बाद आपको आठ तारीख से लगा के सोलह तारीख के बीच में कभी भी ये नोटिस दोस्तों देखने के लिए मिलने वाला है। ठीक है, रही बात इसके एग्ज़ाम की, तो ये दोस्तों आपका 2016 वाला एग्ज़ाम और 2018 वाला एग्ज़ाम, इनका जो ई डब्ल्यू एस का सेक्शन आएगा, यानी कि जो फॉर्म रीओपन होंगे दोस्तों वो एक साथ होंगे, मतलब एक साथ तीन चार फॉर्म होंगे जिनमें ई डब्ल्यू एस को आपको चूज करना है। ठीक है, तो जिसके पास अगर जिसने नहीं बनवा रखा वो बनवा लो, और जिसने बनवा रखा भैया वो अपना रेडी रखना है। ठीक है, तो ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए यही है कि वो जो डेट बताई गई है उस वीडियो में दोस्तों, वो अभी उसका कोई कंफर्मेशन नहीं है और ना ही कोई ऐसी दोस्तों UPSSSC में चर्चा है। रही बात, आप सोच रहे होंगे कि ये एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, देखिए मैं आज भी आपसे कह रहा हूँ और हर समय कहता हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरा आत्मविश्वास इतना कमज़ोर नहीं है कि ये एग्ज़ाम नहीं होगा। आपका एग्ज़ाम होगा, हंड्रेड परसेंट होगा और ज़रूर होगा। ठीक है, पर ये है कि एग्ज़ाम मान लीजिए आपका अक्टूबर में होता है तो अक्टूबर से ज़्यादा ज़्यादा आपका मिड नवंबर तक खींच सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दोस्तों आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, या ऐसा नहीं है कि UPSSSC भूल जाएगा और पैट के मान लीजिए पैट का रिजल्ट आ जाएगा तो कोई बहुत बड़ी भारी बात हो जाएगी, या लेखपाल की वैकेंसी आ जाएगी। आपका जो ये ये एग्ज़ाम अब UPSSSC के संज्ञान में है और आप सभी को पता है कि जो कोर्ट मैटर है दोस्तों वो तो अपनी साइड चल ही रहा है। बाकी जो भी बच्चे जैसे भी संदीप भाई को सपोर्ट कर रहे थे वो बढ़ चढ़ कर और उनको ज़्यादा दोस्तों सपोर्ट करें, क्योंकि एक वही एक बंदे हैं दोस्तों जो दिन रात अभी भी मैं दोस्तों UPSSSC JE के लिए बहुत मेहनत कर रहे थे। तो आपने अपना कीमती समय निकाल कर दोस्तों इस वीडियो को देखा, उसके लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।